रो दोगे ये कहानी सुनकर पति जरूर देखे। पति पत्नी में छोटी सी बात पर झगड़ा हो गया। गर्मियों की रात थी। वह दोनों अपनी अपनी जगह पर सो गए। आधी रात को पति को प्यास लगी तो उसने खुद उठकर पानी पी लिया। अचानक उसने देखा उसकी पत्नी उसे गुस्से में देख रही थी और बोली, आपने पानी खुद क्यों पिया? पति ने भी अकड़ से जवाब दिया, हाथ पांव सलामत है, खुद भी पी सकता हूँ, किसी का मोहताज नहीं। पत्नी ने पास आकर पति का गिरेबान पकड़ लिया और बोली, गौर से सुन लो, लड़ाई अपनी जगह है, लेकिन मैं अपना हक छीनने नहीं दूंगी। पता है आपको पानी देते हुए मुझे कितनी खुशी होती है। भले ही बातचीत बंद क्यों ना हो, लेकिन आप पानी खुद नहीं पिएंगे। ऐसा कहते कहते पत्नी की आंखें नरम हो गईं। पति ने उसे गले लगाया और झगड़ा खत्म कर लिया। फिर दस साल बाद जब रात को दो बजे पति पानी पीने के लिए उठा तो दीवार पर लगी पत्नी की खूबसूरत तस्वीर को देखकर आंखों से आंसू बहने लगे। उसे अपनी पत्नी की एक बात याद आ जाती है। कहती थी, मोहब्बत कभी मर नहीं सकती। मेरे भाइयों और बहनों, अपने लोगों की जिंदा रहते ही कद्र कीजिए। ये जिंदगी कब खत्म हो जाए किसी को नहीं पता। अपने खास लोगों को यह वीडियो जरूर शेयर करें।